दोस्तों, इस समय दुनिया में ड्रोन्स काफ़ी चर्चा में हैं और दुनिया भर की सेनाएं अब सर्विलांस के साथ साथ कॉम्बैट ड्रोन को भी बड़े पैमाने पर अपनी सेना में शामिल कर रहे हैं। रूस और यूक्रेन वार में भी जमकर ड्रोन्स का यूज किया जा रहा है। तो दोस्तों, इस video में हम अपने पड़ोसी देश pakistan के Shahpar 2 drone की खासियतों को जानेंगे। pakistan के शहर कराची में रक्षा प्रदर्शनी लगाई गई है। इसमें pakistan, चीन, तुर्की समेत कई देशों की रक्षा कंपनियां अपने अपने हथियारों और उपकरणों का प्रदर्शन कर रही हैं। इसी प्रदर्शनी में pakistan की रक्षा कंपनी GIDS यानी ग्लोबल इंडस्ट्रीज डिफेंस सॉल्यूशन ने एक कॉम्बैट ड्रोन को शोकेस किया है। इस ड्रोन का नाम Shahpar 2 है। यह एक अनमैन्ड combat aerial vehicle है। इसे पिछले साल ही बनाया गया है। इसे बड़ी तेज़ी से pakistan की सेना के सर्विस में भी ले लिया गया है। अब बात करें अगर इसकी स्पेसिफिकेशन की तो ये ड्रोन 26.3 फीट लंबा है। इसका विंग स्पैन 52.5 फीट है और टेक ऑफ के समय इसका अधिकतम वजन 850 किलोग्राम तक जा सकता है। यह अधिकतम 222 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से उड़ सकता है। Shahpar 2 drone क्रूज स्पीड इसकी यानी नॉर्मल उड़ान के समय गति एक सौ अट्ठावन किलोमीटर प्रति घंटा की होती है। सर्विलांस के समय यह लगातार 14 घंटे और हमला करते समय यह लगातार 7 घंटे तक उड़ान भर सकता है। Shahpar 2 drone अधिकतम 20,000 फीट की ऊंचाई तक जा सकता है। इसके अंदर 50 किलोग्राम और बाहर की तरफ 120 किलोग्राम का पेलोड लगाया जा सकता है। उसमें बर्क लेजर गाइडेड मिसाइल लगी होती है। यह हवा से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है जिसकी रेंज 8 किलोमीटर है। यह मिसाइल 45 किलोग्राम की होती है। इस ड्रोन पर 60 किलोग्राम के लेजर गाइडेड मिसाइल लगाई जा सकती है। इस ड्रोन पर फिलहाल सिर्फ 2 हार्ड पॉइंट हैं, यानी इस पर अभी बस 2 मिसाइलें लगाई जा सकती है। Shahpar 2 drone किसी भी समय निगरानी कर सकता है, यानी दिन हो या रात हो, दोनों ही समय पर निगरानी और हमला करने में सक्षम है। Shahpar 2 drone पर जिट्स जुर्म 2 मल्टी सेंसर टर्रे लगे हैं। इसके अलावा autonomous GPS based tracking and control system लगाया गया है। 300 किलोमीटर की दूरी तक यह रियल टाइम डेटा देता है, जबकि 1050 किलोमीटर की दूरी तक सैटकॉम डेटा लिंक मिलता है। तो दोस्तों, ये थी video जिसमें हमने pakistan के कॉम्बैट ड्रोन की डिटेल्स को देखा। लेकिन अभी ये ड्रोन कॉम्बैट रेडी नहीं है, इसलिए अभी ये कितना कारगर साबित होगा इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की video. अगर आपको video पसंद आई हो तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहते हैं। जय हिंद।